मोस्ट इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट कह सकते हो। कई बार सिर्फ इसी एडजस्टमेंट पे एक बार नहीं, दो से तीन बार एग्जाम में छह नंबर का क्वेश्चन आया हुआ है। इसी एडजस्टमेंट का सिर्फ जर्नल एंट्री। तो हम जो ये एडजस्टमेंट कर रहे हैं अभी लेजर पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं, जो हम लेजर पोस्टिंग करेंगे उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी जर्नल के अंदर और ज्यादा हम डिटेल में जाने वाले हैं, ठीक है ना। तो जर्नल एंट्री करेंगे तो जर्नल एंट्री में मेरा मेनली फोकस रहेगा कि मैं इसी एडजस्टमेंट को एक्सप्लेन करके अच्छे से बताऊं, क्योंकि इसी पे छह नंबर का क्वेश्चन आता है जर्नल का। तो मैं अभी जो करवा रहा हूं ये एक्सपेंस का, तो ये करवा रहे हैं कि लेजर में किस तरीके से किया जाएगा। तो इसको नाम क्या है, या तो रियलाइजेशन एक्सपेंस बोल लेते हैं, या फिर डिसोल्यूशन एक्सपेंस बोल लेते हैं, या फिर वाइंडिंग एक्सपेंस बोल लेते हैं। ये एक तो हो सकता है सिंपल कि आपको एक्सपेंस, जैसे कि आपको क्वेश्चन नंबर 21 में भी गिवन था कि लास्ट में डिसोल्यूशन एक्सपेंस है, पेमेंट करना है तो टू साइड में पेमेंट कर देते हैं। तो यहां पे दो सिचुएशन क्रिएट हो सकता है हमारा। सर दो सिचुएशन कौन कौन सा क्रिएट हो सकता है? एक हो सकता है हमारा सिंपल, जिसके अंदर आपको बोला जा सकता है एडजस्टमेंट के अंदर कि जी ये हमारा रियलाइजेशन, रियलाइजेशन एक्सपेंस हमारा है चार हजार रुपए। तो सर इसका क्या ट्रीटमेंट करोगे? अगर देता है रियलाइजेशन एक्सपेंस एडजस्टमेंट में चार हजार रुपए है तो इसका सिंपल ट्रीटमेंट होगा, हम इसे कहां शो कर देंगे? रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर। किस साइड में? इसको अकाउंट में हम टू साइड में शो कर देंगे, किसके अंडर? बैंक के अंडर। ये बहुत ही सिंपल है, इसमें तो कुछ सोचना है नहीं। एक तो ये पार्ट हो गया जो अभी तक आप करते आए हो। दूसरा, कई बार ना हम पार्टनर को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देते हैं। जैसे कोई पार्टनर है और वो पार्टनर मान लेते हैं, मैंने कहा था कि कोई पार्टनर है जो मान लेते हैं एक चार्टेड अकाउंटेंट पार्टनर है, फर्म डिसॉल्व हो रहा है, तो हम उस पार्टनर को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देते हैं कि यार हम बाहर वालों से जो डिसोल्यूशन कराएंगे ना तो वो तो एक्स्ट्रा चार्ज लेगा और ज्यादा भी लेगा, क्योंकि फर्म को डिसॉल्व करने के लिए आपको पता है कि या तो एडवोकेट चाहिए या फिर सीए चार्टेड अकाउंटेंट चाहिए या कंपनी सेक्रेटरी चाहिए इन केस ऑफ कंपनी। तो अगर मान लिया जाए, एग्जाम्पल देखना आप, अगर मान लिया जाए कि हमारा जो है ना एक्स वाई और जेड तीन पार्टनर है, इसमें से मिस्टर जेड जो है वो ऑलरेडी एक चार्टेड अकाउंटेंट है जिसे सारी लॉ की नॉलेज है और हम ट्रस्ट कर सकते हैं कि ये किसी लॉ को ब्रेक नहीं करेगा और लॉ के अकॉर्डिंग ही सारा काम करने वाला है, ये ट्रस्टेबल है, ठीक है।
नॉर्मली फर्म को जब डिसॉल्व करेंगे ना तो क्या करेगा कोई अदर, अब मैं अदर की बात कर रहा हूं, अदर सीए आएगा। अगर अदर सीए आता है फर्म के अंदर फर्म को डिसॉल्व करने के लिए, तो वो क्या करेगा, नॉर्मली एसेट्स को बेचेगा जो रूल है उसके अकॉर्डिंग, और लाइबिलिटी को क्या कर देगा, पे कर देगा। बदले में ये अपनी कमीशन, चार्जेस, फीस जो भी ले सकता है। हो सकता है ये बोले भाई मुझे बीस हजार रुपए चाहिए, पचास हजार रुपए चाहिए, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं तो मेरी इतनी फीस होगी, तो कुछ भी हो सकता है, व्हाटएवर। तो हमने डिसाइड किया कि हम बाहर वालों को अब नहीं बुलाएंगे, बाहर वालों को नहीं बुलाएंगे, जब हमारे पास ही एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है क्यों ना हम इसकी मदद ले लें। तो इस पार्टनर को जो जेड है, हमने बोला देखो भाई तुम डिसॉल्व करो, जो हम बाहर वालों को देते थे वो हम तुम्हें देंगे, ठीक है। जब बाहर से कोई आता है ना तो एक तो दो चीजें होता है, एसेट्स और लाइबिलिटी को या तो वो कमीशन बेस्ड पे काम करेगा कि भाई जितना एसेट्स है, मान लो पांच लाख रुपए का एसेट्स बिकवाएंगे तो हम दस परसेंट कमीशन चार्ज करेंगे, ये भी हो सकता है। तो पांच लाख का एसेट्स बिकवाया, दस परसेंट का मतलब पचास हजार रुपए कमीशन उसके हिस्से में आ जाएगा। वही उसका रेम्यूनरेशन मान लो, वही उसकी सैलरी मान लो, वही उसकी मेहनत मान लो जो सीए है बाहर वाला। दूसरा हो सकता है कि आप डिसोल्यूशन करो और हम आपको बीस हजार रुपए देंगे, आपको सारे एसेट्स भी बेचने हैं और लाइबिलिटी भी पे करना है। तो यहां पे कोई कमीशन की बात यहां पे नहीं है। तो जब हमारा एक्सपेंस फिक्स कर दिया जाता है ना, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि सीए बोलेगा ठीक है सर, आप मेरे फर्म को मैं आपके फर्म को डिसॉल्व करूंगा, मेरा बीस हजार रुपए रेम्यूनरेशन है। अब इसको डिसॉल्व करने के लिए स्टैम्प पेपर की जरूरत पड़ेगी, इसको डिसॉल्व करने के लिए हमें एक क्लर्क को रखना पड़ेगा, इसको डिसॉल्व करने के लिए प्रिंटर चाहिए, पेपर चाहिए, स्टेशनरी चाहिए और कुछ लीगल फॉर्मेलिटीज करने हैं, कोर्ट से अप्रूवल लेने हैं। तो ये जो एक्स्ट्रा खर्चे हैं ये बीस हजार के अलावा आपको देने पड़ेंगे। ऐसा मत समझना कि बीस हजार रुपए आपने मुझे दिया तो ये खर्चे भी मैं बियर करूंगा, ये खर्चे ही पच्चीस से तीस हजार हो जाएंगे आपके, तो मैं तो लॉस में रहूंगा। तो यहां डिसोल्यूशन के दो खर्चे हो गए, एक खर्चा जो चार्टेड अकाउंटेंट या एडवोकेट अपनी फीस ले रहा है, दूसरा करने में जो पेपर वर्क लग रहा है। मकान जब खरीदते हैं, सिंपल सा एग्जांपल लो, तो मकान को खरीदने में एक तो जो मकान खरीदा है उसका पैसा और दूसरा उसको रजिस्ट्री कराने का भी पैसा लगता है, दोनों चीजें लेके चलना है। सेम ऐसे डिसॉल्व करने के ऊपर ये रहेगा। तो जब हमारा, और यहां पे आप पहले सबसे पहले ये क्लियर करो आपको कितने तरीके के एक्सपेंस हो गए, दो, एक तो पेपर वर्क वाला और एक जो उसकी फी है। तो हमारा जो डिसोल्यूशन एक्सपेंस होगा, जो अभी तक डिसोल्यूशन एक्सपेंस दिखाते आए थे हम, जैसे मैंने यहां पे बताया चार हजार रुपए, तो ये दोनों मिक्स है।
ये मिक्स है, कौन किस किस चीज का, पेपर वर्क भी इसी में है और उसकी फीस भी। अब आपको एग्जामिनर अलग अलग करके देगा और अलग अलग करने के बाद कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी और डिफाइन करेगा। मान लेते हैं कि आपको दिया गया यहां पे रियलाइजेशन एक्सपेंस एंड कमीशन, तो कमीशन तो उसकी फीस है ना सिर्फ, रियलाइजेशन एक्सपेंस एंड कमीशन यानी आपको दोनों दिया जा रहा है। रियलाइजेशन का खर्चा होगा वो भी देंगे और कमीशन भी देंगे। तो रियलाइजेशन एक्सपेंस और कमीशन जो दिया जाएगा तो ये दोनों मेरे लिए खर्चे हैं। अब अल्टीमेटली जेड हमारा पार्टनर है तो कमीशन किसको मिलेगा, हमारे पार्टनर को ही तो मिलेगा। और जो खर्चे हैं वो खर्चे फर्म को पेड कैश करना पड़ेगा, क्योंकि देखो जो जेड है वो अपने मेहनत की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकता है कि चलो मुझे बाद में पे कर देना, मुझे कमीशन दे देना दस परसेंट, पांच परसेंट, तीन परसेंट, दो परसेंट जो भी हो। और जो बाहर पेपर वर्क होगा उसको तो फर्म को नगद पेमेंट करना होगा, स्टैम्प ड्यूटी करना है, फर्म से पैसे लेगा। तो एक तो इसको कमीशन हो गया, एक क्या हो गया इसका एक्सपेंस हो गया। अब यहां पे भी दो बातें बनती हैं कि पार्टनर जो है ना वो लेगा दोनों। पार्टनर बोलता है जी आपको एक्सपेंस भी देना होगा और कमीशन भी देना होगा। तो ऐसे सिचुएशन में जो हमारा एक्सपेंस है उसकी एंट्री तो हम कर देंगे बैंक के अंडर, बैंक के अंडर उसकी एंट्री कर देंगे, और जो कमीशन की एंट्री है ना उस कमीशन को हम करेंगे किस नाम से, पार्टनर्स कैपिटल से। पहले ये बात को आप समझो। और जरूरी नहीं है कि कमीशन, ऐसा भी हो सकता है हम पार्टनर को सैलरी दें। मान लेते हैं हमारे डिसोल्यूशन का जो प्रोसेस है वो तीन महीने का चला और मैंने पार्टनर को बोला ठीक है तुम्हें हजार रुपए महीने के हिसाब से हम दे देंगे सैलरी तुम्हारी जो तुम मेहनत करोगे एक्स्ट्रा। तो इसका मतलब अगर मैंने तीन महीने का प्रोसेस चला है तो इसको सैलरी कितना मिलेगा, तीन हजार। तो उस सैलरी को हम अभी नहीं देंगे क्योंकि रूल कहता है तुम हो पार्टनर और मिलेगा तुम्हें सबसे लास्ट में मिलेगा, क्योंकि ये खर्चे जो है ये तो पार्टनर को नहीं जा रहा जेब में, ये खर्चे जा रहा है किसको, पेपर वर्क यानी आउटसाइडर को, तो इसको तो देना पड़ेगा। तो पार्टनर के पॉकेट के अंदर जो भी पैसा जाएगा रूल कहता है इसको मत देना अभी, इसे सबसे लास्ट में देना। तो यहां पे इसलिए अगर आपको दिया जाता है बोथ एक्सपेंस तो बैंक से हो जाएगा, और यहां पे मैं लिख देता हूं क्या, कमीशन, तो कमीशन किसमें जाएगा हमारा, पार्टनर्स कैपिटल में आएगा। पहले ये देखो आपको सिचुएशन क्या गिवन होगा, जैसे कि क्वेश्चन नंबर आपका, अ, ट्वेंटी वन में ही आप देखो दोनों चीजें देखने को मिल जाएगा आपको।
21 में पढ़ते हैं एक बार क्वेश्चन नंबर 20, एक स्टेटमेंट पढ़ रहा हूं मैं, आप समझना। स्टार्टिंग में प्रदीप एंड राजेश दो पार्टनर है, कहता है प्रदीप वाज डिप, हाँ क्वेश्चन 20, सॉरी 21 मैंने बोल दिया, 20, क्वेश्चन नंबर 20, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20, प्रदीप और आपका राजेश पार्टनर है, शेयरिंग प्रॉफिट रेशियो दे रखा है, they decide dissolve the firm, इन्होंने डिसाइड किया कि फर्म को क्या करेंगे, डिसॉल्व, और प्रदीप को डिप्यूट किया गया रियलाइज द एसेट्स। प्रदीप को बोला भाई प्रदीप तुम्हें सारे एसेट्स बेचने हैं और बदले में ह-, और लाइबिलिटी को पेमेंट भी तुम्ही को करना है। होगा भाई इतना टैलेंटेड ये सीए चार्टेड अकाउंटेंट को होगा, इसलिए इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दे दिया गया। बदले में आपको he was paid commission 1000 rupees for his service. इसको क्या पेड होगा? इस कमीशन पेड होगा इसकी सर्विस का। तो ये किसको मिला? प्रदीप को। तो क्या ये भी एक रियलाइजेशन एक्सपेंस ही है? बिल्कुल काइंड ऑफ रियलाइजेशन एक्सपेंस है, बट बाहर वालों को नहीं दिया जा रहा है, किसको दिया जा रहा है? पार्टनर को। और यहीं पे प्रदीप और राजेश है, मान लेते हैं कोई थर्ड पार्टी होता, मान लेते हैं मिस्टर राम होता, और हमने राम को बोला कि भाई राम तुम्हें एसेट्स और लाइबिलिटी बेचना है और पेड करना है और तुम्हें 1000 देंगे, तो अब ये पार्टनर्स कैपिटल के नाम से नहीं आएगा, ये आउटसाइडर को देना है, तो किसके नाम से आएगा? बैंक के नाम से। समझे बात आप? और इसी क्वेश्चन में साथ के साथ नीचे देखिए रियलाइजेशन एक्सपेंस भी गिवन है, कितने का? 2500। तो अब एंट्री कौन सी होगी? दोनों होगी। यहां पे कौन सी एंट्री करेंगे? तो एक जो उसको कमीशन दिया जा रहा है तो वो कमीशन भी खर्चा ही है, लेकिन उसको किस नाम से एंट्री करेंगे? पार्टनर्स कैपिटल के नाम से। और जो नीचे सबसे रियलाइजेशन एक्सपेंस गिवन है वो बैंक के अंडर आ जाएगा। समझ में आई बात आपको? बात क्लियर है? स्टूल चाहिए पीछे दे देना इसको। तो यहां तक आपको क्लियर है पूरा ये। अब अगली हम बात कर लेते हैं रियलाइजेशन एक्सपेंस और कमीशन। इसमें दो टाइप हैं, एक टाइप हो गया व्हेन रियलाइजेशन। अब कई बार पार्टनर क्या कर सकता है, देखो यहां पे यह भी तो पॉसिबल हो सकता है कि जो Z है, Z बोलेगा यार हम तो पार्टनर ही हैं, मुझे किस बात का पैसा दोगे, मुझे कोई पैसा वैसा नहीं चाहिए, बस जो खर्चा हुआ वो पेड कर देना। यानी Z जो है पार्टनर अपने सर्विस के बदले पैसे नहीं लेना चाहता, या ऐसा बोल सकता है कि आप चलो ठीक है 5000 रुपए दे दो और जो भी खर्चा होगा वो मैं पर्सनली बियर कर लूंगा, ठीक है ना। अगला सेंटेंस देखो क्या कह सकता है कि पार्टनर taken amount. Partner ने अमाउंट लिया एज अ कमीशन हो सकता है, एज अ कमीशन, बट इधर ध्यान दो, but bear all realisation expense, but bear all realisation expense. अब ध्यान से सुनिए सर, इन दोनों में फर्क क्या है? अब यहां पे सेम क्वेश्चन होगा, पार्टनर को बोला गया कि भाई या तो हम पार्टनर को जो भी अमाउंट पेड करेंगे ना, वो हो सकता है कमीशन हो, हो सकता है सैलरी हो, हो सकता है any kind of amount call जो कि क्वेश्चन में बोला हो। अब ऐसे सिचुएशन में दो पार्ट है यहां पे बात, एक तो पार्टनर को दिया जा रहा है कमीशन और एक है यहां पे क्या एक्सपेंस, लेकिन एक है कमीशन और एक है हमारा एक्सपेंस, लेकिन पार्टनर क्या कहता है कि जितने भी खर्चे हैं वो मैं बियर करूंगा। ध्यान से सुनना, जितने भी खर्चे मैं बियर करूंगा, सिर्फ मुझे कमीशन दे दो, खर्चे को मैं देख लूंगा अपने लेवल पे, मैं उसको टेकल कर लूंगा। मान लेते हैं इस क्वेश्चन में आपको कमीशन 5000 गिवन है और खर्चा आपको 4000 रुपए गिवन है, सपोज करो कितने रुपए गिवन है आपको, तो अब ऐसे सिचुएशन में इस 4000 रुपए की पेमेंट तो हमें किसी को नहीं करना, क्योंकि इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसने ले लिया है। तो अब यहां पे भले ही आपको दोनों एडजस्टमेंट में गिवन हो, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एंट्री किसकी करेंगे, 5000 रुपए का, वो भी टू साइड में कर देंगे, किस नाम से सर कैसे पता चलेगा आपको? वहां स्पेशल ये वर्ड लिखा मिलेगा कि पार्टनर बियर, और जैसे ये वाला क्वेश्चन कमीशन वाला था, इस क्वेश्चन में लिखा था, यहां पे ये वर्ड नहीं लिखा था कि उसे कमीशन के अलावा बियर करेगा वो कौन से रियलाइजेशन एक्सपेंस। अगर ये वर्ड मैं डाल दूं ना रियल आ, के इसके अंदर bear realisation expense also by the Pradeep, तो फिर जो नीचे रियलाइजेशन एक्सपेंस एडजस्टमेंट में दे रखा है वो मेरे किसी काम का नहीं रहेगा। एंट्री सिर्फ किसकी करेंगे, उसकी कमीशन की हम कर देंगे। समझ में आई बात आपको? तो मैं एक्सपेंस की बात करूं तो सिंपल वाले में तो कोई दिक्कत है ही नहीं। अगर हमारा पार्टनर को दोनों चीजें हैं, कमीशन भी और एक्सपेंस भी, और पार्टनर दोनों लेने के लिए तैयार है, तो कैसे पता चलेगा? अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोलता, एक जगह कमीशन देता है, एक जगह एक्सपेंस देता है, तो मान लो पार्टनर दोनों लेगा, मतलब पार्टनर को पेमेंट करना पड़ेगा ये दोनों। तो जो एक्सपेंस है उस एक्सपेंस को बैंक के नाम से पेमेंट कर देंगे, और जो उसको कमीशन दिया जा रहा है उसको पार्टनर्स कैपिटल के नाम से आएगा दोनों।
दूसरा केस क्या हो गया, जब पार्टनर बोल दे कि मुझे कमीशन दे दो और खर्चे को मैं देख लूंगा अपने लेवल पे, आपको खर्चा पेमेंट नहीं करना है, लेकिन एग्जामिनर आपको खर्चा भी बताएगा और कमीशन भी बताएगा, तो ऐसे सिचुएशन में खर्चे को क्या करना पड़ेगा, हमें इग्नोर करना पड़ेगा, क्योंकि खर्चा तो हमें पेड ही नहीं करना, हमें सिर्फ क्या पेड करना है, कमीशन। तो कमीशन हमारा टू पार्टनर्स कैपिटल के नाम से आ जाएगा। तो ये सिर्फ लेजर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बताया, अभी इसके अंदर काफी सारे एस्पेक्ट हैं कमीशन के अंदर। ऐसा भी हो सकता है कई बार कि पार्टनर एक्सपेंस भी अपने पॉकेट से पेड कर दे, या ऐसा भी हो सकता है पार्टनर बोले ना तो मुझे कमीशन दो और ना ही मुझे एक्सपेंस दो, सारा मैं बियर कर लूंगा, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं देख लूंगा इसको। तो ऐसे सिचुएशन में फर्म के जेब से कोई पैसा गया क्या? नो एंट्री। आपको एडजस्टमेंट में अगर दे भी दे कि भाई कमीशन ये है, एक्सपेंस ये है, and all expense and commission personally bear by the partner, यहां ये वर्ड आ जाता है personally borne by the partner, then उसमें नो एंट्री होता है। तो वो हम जनरल एंट्री में देखेंगे, ठीक है ना। तो आप फटाफट से नोट करिए, हमारा है रियलाइजेशन का एडजस्टमेंट नंबर 6।